इस वीडियो में मैं आपको उता आपको बंो बताने वाला हूँ चलिए ज़्याद समय नहीं ना लेते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं विड़ो से पहले चैनल पर नहया है चैनल सस्क्राइब ज़्रूरर करईगा यह से दिए आपको मिलेगा उकर रहसे जब आप अपनेелюay tone ठों के सटिंग्स में जाएंगे सब से नीचे आना वगा तो system का option मेलेगा system पर क्लिक करना वगा इसमें आपको नीचे आना हुगा तो नीचे आने पर आपको एक option में जाएंगा developer option का अगर आपके phone में developer option on होगा तो आप जब developer option पर click करेंगे तो देखिए ये तो दोस्तो देखिए आपको अपने phone में ये stay week का setting मिल जाएगा लेकिन मालीजे अगर आपको अपने phone में developer option का option नहीं मिल रहा है तो इसका मतलगी ये है कि आपके phone में developer option on नहीं है तो अगर आपको developer option का option दोस्तों नहीं मिलता है तो नीचे देखिए about phone का option मिलता है about phone पर click करना होगा इसमें सब से नीच आएंगे तो आपको यह build number का option मिल जाएगा तो आपको इस build number पर लगाता है 7 वाइर click करना होगा तो जो आप 7 वाइर click करेंगे उसके बाद आपको अपने phone का lock मांगा जाएगा तो आपको अपने phone का lock डाल देना है उसके developer option ओन हो जाएगा उसके बाद आपको about phone से back आना है तो आपको यह about phone के ऊपर ही developer option मिलेगा इस पर click करना है अब इसमें दोस्तों देखिए यह stay week का setting मिल जाएगा तो आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर click करके इस setting को on कर देना है अब देखिए इस setting on होगा तो क्या होगा कि जब आपका phone दोस्तों charging पर लगा रहेगा तो दोस्तों आपका phone का screen हमेशा on ही रहेगा आपका phone का screen दोस्तों बंद नहीं होगा तो इस सेटिंग को on रखने से ये होता है और अगर आप दोस्ते इस सेटिंग को बंद रखेंगे तो फिर दोस्ते चार्जिंग के टाइम ये आपका स्क्रीन आफ हो जाएगा लेकिन जब आप इस सेटिंग को on रखेंगे इस तरह के से तो चार्जिंग के टाइम आपका स्क्रीन जो है ओन ही रहेगा तो इस तरह के साथ दोस्तर इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं अपने आईटेल के मोबाइल में विडियो पशन्द आया है लाइक करके चानल को सब्सक्राइब जरूर करतीजेगा